नमस्कार फ्रेंट्स मैं हूँ सुशील और आप सभी का स्वागत है कुकिंग विद फ्लेम पर और आज की रेस्पी में हम बनाने जा रहे हैं कोल्ड कॉफी जी हाँ तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं इनके हमारे सभी रेडी हैं तो कोल्ड कॉफी बनाने के लिए हम सबसे पहले कॉफी सीरप रेडी करेंगे कॉफी सीरप तो उसके लिए देख लिए हमने यहाँ पर आधा कप लिया है पानी यानी के 150 ml हमने आप पर पानी लिया है और पानी हल्का सा गरम हो जे तब हमने इसमें एट कर दिया है कॉफी पाउड़र यहां पर हमने चार वो काफी सरफ में यूज करने वालें वह हमारा बनके रएड़ी हो जाए तो चारीप नहीं करना है तक अमने करना देर हमें इसे कूक करना है ताकि जो हमारी शुगर हैट वह काफी पावडर और मिल्क साथ अच्छे से dissolve हो जाया तो तकरीब डेट से दो मिनट हो चुके हैं और coffee का जो sirup है वो हमारा बनके बिल्कुल ready हो आप देख सकते हैं flame को हमने gas को बंद कर दिया है और यह देखिए यह हमारा जो coffee syrup है वो बनके बिल्कुल ready हो चुका है coffee syrup ready होने के बाद हम इसे एक अलग बरत्र में खारे करके इसको हम थंडा कर लेंगे आप नहीं तो फ्रीज में रखके भी इसे थंडा कर सकते हैं या आप इसे room temperature पर continue से stir करते रहे हैं यह आप उसे वहां पर room temperature पर भी ठंडा कर सकते हैं तो यहाँ पर हमने लिए है mixer का जार और उसमें हमने add कर दी है दो scoop chocolate ice cream आप इस chocolate ice cream पर जगा यहाँ पर vanilla ice cream भी add कर सकते हैं बट मेरे पास chocolate ice cream अविलेबल थी मैंने यहाँ पर दो scoop chocolate ice cream यहाँ पर add कर दी है chocolate ice cream आप इसमें add कर देंगे chilled milk यह देखिए यह हमने यहाँ पर करीब 200 ml हमने यहाँ पर add कर दे है chilled milk chilled milk add करने के बाद आप हम यहाँ पर add कर देंगे coffee syrup जो हमने अभी coffee syrup बना के ready किया है जैसे हमने ठंडा किया है वो जब coffee syrup ठंडा हो जए तब हम यहाँ पर दो बड़े चमच यह देखिए हम यहाँ पर add कर देंगे coffee syrup तो आप अपने taste के according अगर आपको ज़्यादा strong cold coffee पीनी है तो आप यहाँ पर 2-3 चमच भी add कर सकते हैं और इसमें हम add कर देंगे तक्रीव दो चमच हम यहाँ पर add कर देंगे condensed milk हमने यहाँ पर add करने के बाद अब हम इसमें add कर देंगे white sugar यह देखिए taste के according आपको कम यह ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हैं तो सभी ingredients हमने यहाँ पर mix जार में add करके अब उससे हमें grind कर लेंगे तो lead को cover करके और अब हम इसे blend कर लेंगे तकरीब एक से डेड़ में तक इसको हमने high speed पर हमें इसे blend कर लेंगे ताकि जो हमारे सभी ingredients है वो अच्छे से mix हो जाए और एक हमारी बढ़िया सी cold coffee बनके ready हो जाए तो एक से डेड़ में तक हमने इसको cold coffee को अच्छे से blend कर लिया है तो cold coffee जो हमारी वो ready हो गए तो चलिए अब हम glass की थोड़ी सी decoration कर लेते हैं उससे थोड़ा सा fancy बना लेते हैं तो देखिए हमने लिए glass में हमने add कर दिया है chocolate syrup ये देखिए ये glass था हमने इसमें chocolate syrup add कर दिय आपने इसको glass को अच्छे से इस तरह से chocolate syrup को add कर देना है ताकि एक glass में आपकी एक अच्छी look आए तो glass को थोड़ा सा decorate करने के बाद अब हम इसमें add कर देंगे cold coffee ये हमने यहाँ पर add कर दी है cold coffee glass को full कर देंगे क्योंकि यह हमारी cold coffee बनके विल्कुल ready हो गई है तो हलकी सी इस गार्णिश अभी हम और करेंगे और यह हमने उपर इसकी कर दी गार्णिश विप क्रीम से अगर आपके पास एवलेबल है तो आप विप क्रीम एड़ कर देजिए अगर आपके पास एवलेबल नहीं है तो आप इसकी जगापे आप vanilla ice cream के scoop भी उपर से एड़ कर सकते है और इसकी अच्छी सी garnish कर सकते है वनिला ice cream या विप क्रीम उपर से topping करने के बाद इसमें हम हलका सा sprinkle कर देंगे coffee powder यह देखिए यह coffee powder हमने उपर से हलका सा sprinkle कर दिया है और हलका सा हम इसमें add कर देंगे chocolate syrup यह देखिए यह हमने add कर दिया chocolate syrup तो जो हमारी cold coffee है वो बिलकुल ब करें इसकी recipe मैंने नीचे description box में भी दे रखी आप चाहे तो उससे वहां सभी follow कर सकते हैं and thank you for watching my video and फिर में लेंगे new recipe के साथ